हेलो दोस्तों, KLD CLASSES में आप सभी का स्वागत है। सबसे बड़ी बात यह है कि UPTU/AKTU/UPSEE की काउंसलिंग आज से शुरू होगी। 19 तारीख से आपकी काउंसलिंग शुरू होगी। इसके पहले कई ऐसे पॉइंट होते हैं जिसे हम basic point भी मान सकते हैं या इंपॉर्टेंट पॉइंट मान सकते हैं, उसके बारे में आप सभी को जानना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि प्रवेश परीक्षा के परिणाम आने के बाद सबसे ज़रूरी काम क्या होता है कि काउंसलिंग की प्रक्रिया में शामिल होकर अपने एडमिशन की प्रक्रिया को पूरा किया जाए। सबसे पहले ये भी जान लिया जाए कि इस साल कितने बच्चे पास हुए हैं, कितने सीटों के लिए इस बार काउंसलिंग कराया जा रहा है, सारी प्रक्रिया यहाँ पे हम जानेंगे। तो बताया गया है कि इस बार का जो एग्ज़ाम हुआ था और जो रिजल्ट आया है आपका, उसमें 91.78% स्टूडेंट पास हुए हैं UPTU की जो इस तरह से एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है। टोटल स्टूडेंट जो उन्होंने फॉर्म भरा था 1,60,000 बच्चों ने इस साल फॉर्म भरा था, लेकिन 1,60,000 में से कितने लोगों ने एग्ज़ाम दिया था, तो 1,34,000 बच्चों ने एग्ज़ाम दिया था, जिसमें से क्वालिफाई हुए हैं 1,23,000। इसका मतलब आप समझिएगा कि 1,60,000 बच्चों में से 1,23,000 लोग इसमें एडमिशन कराएंगे। इसके बाद यहाँ पे दिया गया कि बॉय कितने क्वालिफाई हुए हैं और गर्ल कितनी क्वालिफाई हुई हैं, तो बॉय की संख्या अधिक ही है 91,411, तो ही गर्ल्स की जो संख्या है वो है 31,614। इसके बाद ये भी आप सभी जान लीजिएगा कि कितने सीटों के लिए एडमिशन होगा। तो इस बार की जो आपकी काउंसलिंग होगी टोटल 1,35,000 सीटों के लिए काउंसलिंग की जाएगी, जिसमें आपके प्राइवेट भी हैं, कॉलेज हैं और गवर्नमेंट है। उसके साथ साथ कई ऐसे कॉलेज होते हैं जो UPTU के माध्यम से अपने कॉलेज में 10% सीट लेते हैं। जैसे आप ट्रिपल एम को ले लीजिए, BHU को ले लीजिए, IERT Allahabad और ट्रिपल एम, ऐसे और कई यूनिवर्सिटी हैं जहां पे UPTU के 10% बच्चों का एडमिशन होता है। तो टोटल आपके जो एडमिशन होंगे वो 1,35,000 सीटों के लिए होगा। तो वहीं B.Tech के लिए 73,151, B.Pharma के लिए 24,523, MBA के लिए 25,562 सीटों के लिए एडमिशन कराए जाएंगे। इसके अलावा जो MCA के बच्चे हैं, कई और कोर्सेज हैं, उसके लिए जो बचते हैं वो बाकी यहाँ पे बच्चे हैं। इसके बाद यहाँ पे आप सभी ये भी जान लीजिएगा कि इस बार की जो काउंसलिंग होगी उसमें कितने कॉलेज पार्टिसिपेट ले रहे हैं या कितने कॉलेज हैं जिसमें आप प्रेफरेंस भर सकते हैं। तो कुल मिलाकर इसमें 755 कॉलेज हैं, जिसमें वही हमने बताया कि प्राइवेट भी हैं, एडेड भी हैं, गवर्नमेंट भी हैं, सब मिला के 755 कॉलेज को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मैक्सिमम की मैं बात कर रहा हूँ। इसके बाद यहाँ पे आप सभी ये भी जान लीजिए कि KLD CLASSES के माध्यम से 2020 और 21 के सेशन के लिए जो समस्या आपको आ रही हैं कि जैसे Fee Waiver क्या होता है, B.Pharma के लिए गवर्नमेंट कॉलेज, private college कौन से हैं, B.Tech, MBA, इस तरह से MCA के लिए कौन से गवर्नमेंट कॉलेज हैं, कौन से private college हैं, तो इसके बारे में भी वीडियो अपलोड कर दिया गया है। तो पहला वीडियो था basic point counselling, यहाँ पे आपको दिखाया गया है। दूसरा पॉइंट, दूसरा, दूसरा जो वीडियो था वो था B.Tech, MBA, MCA seat government और प्राइवेट दोनों का है।
इसके बाद पार्ट टू इसका भी अपलोड कर दिया गया है। बी फार्मा कॉलेज के लिस्ट भी है, Fee Waiver. इस तरह से आप इन वीडियो को देखकर अपनी जो समस्याएं आ रही हैं उसको समाधान कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम पूरे तरह से बहुत ही लंबा या विस्तार से समझाने की कोशिश ना करें, शॉर्ट में ही मैं आपको समझा दूं कि काउंसलिंग कैसे किया है, क्योंकि कई बच्चों ने पूछा कि सर काउंसलिंग की प्रक्रिया क्या होगी, पहले स्टेप में क्या करना होगा, दूसरे स्टेप में हमें क्या करना होगा, कैसे कैसे क्या करना होगा, इसके बारे में आप बताइएगा। तो मैं शॉर्ट में, बहुत ही शॉर्ट में बताऊंगा जिससे आपको समझने में दिक्कत ना हो। तो सबसे पहली बात आती है कि रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन देखिए सभी का होगा अगर आप काउंसलिंग की प्रक्रिया में भाग ले रहे हैं, अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं। रजिस्ट्रेशन की जब बात आती है तो आपको एक हज़ार रुपया देना होगा, चाहे आप किसी भी कैटेगरी, किसी भी राज्य से कहीं के रहने वाले हैं। और ये रिफंड नहीं होता। रिफंड का मतलब होगा कि अगर आपको कॉलेज पसंद नहीं आएगा तो ये पैसा आपका डूब जाएगा। ये पैसा आपको किसी भी, आप कह सकते हैं कि कितना भी जुगाड़ लगाइए, कुछ भी कर लीजिए, ये पैसा आपको नहीं मिलेगा। तो सबसे पहला होता है आपका रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन के बाद आपका होता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। ये जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है ये ऑनलाइन होता है। आपको जैसे जो प्रिंटर होता है आप देखते ही होंगे कि इस तरह से उसमें रख को सारा आपको डॉक्यूमेंट को वहाँ पे वेरीफाई कराना होगा। उसके बाद आपकी मोबाइल पे मैसेज आएगा। मोबाइल पे मैसेज आने के बाद देखिए पिछली बार ऐसा ही हुआ था, पिछली बार भी इसी तरह से कराया गया था। तो पिछली बार मैसेज थोड़ा सा लेट हो जा रहा था, तो लोग बच्चे या जो बच्चे हैं वो परेशान हो जा रहे थे कि सर आपने कहा था कि मैसेज तुरंत आ जाएगा या इससे, क्योंकि देखिए इतने बच्चे इसमें पार्टिसिपेट लेते हैं तो सर्वर बैठ जाता है, इसलिए आप लगी आप सभी परेशान ना होइएगा। थोड़ा सा समय लग सकता है, जैसे आपने सुबह किया तो शाम तक मैसेज आएगा, शाम तक आपने किया, शाम को काउंसलिंग किया तो सुबह तक मैसेज आया, ऐसा हो सकता है। इसके लिए आप लोग परेशान मत होइएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आता है कि कॉलेज को सेलेक्ट। इसके बाद देखिए कॉलेज जो सेलेक्ट करने की बात आती है जिसे हम चॉइस फिलिंग कहते हैं, उसमें कोई लिमिट नहीं होता है। कोई दस कॉलेज भी सेलेक्ट कर सकता है, कोई पचास भी कर सकता है, कोई सौ भी कर सकता है, कोई एक भी कर सकता है। वो उस व्यक्ति के ऊपर है कि उसका रैंक कितना है, जनरल रैंक कितना है, ओबीसी रैंक कितना है, एससी रैंक कितना है, एसटी रैंक कितना है। हर चीज़ देखने के बाद अपने हिसाब से डिसाइड करिए कि हमें दस कॉलेज में मिल जाएगा, बीस कॉलेज में मिल जाएगा या पचास कॉलेज में मिलेगा या नहीं मिलेगा। ऐसा जो होता है उसके हिसाब से इसका मतलब हो गया कि चॉइस फिलिंग कोई भी उसकी लिमिट नहीं है, आप अपने हिसाब से जितने चाहें कॉलेज को प्रेफरेंस में भर सकते हैं। इसके बाद जो आता है सीट अलॉटमेंट रिजल्ट। देखिए सीट अलॉटमेंट का जो रिजल्ट होता है ये दो से तीन दिनों के बाद आता है। अभी हम फर्स्ट राउंड का एग्जाम्पल लेके बताएंगे कि किस दिन आपको क्या-क्या करना होगा, उसी के अनुसार आपकी सारी प्रक्रिया होंगे। सीट अलॉटमेंट, सीट अलॉटमेंट का मतलब होगा कि आपको ये कॉलेज इस, जैसे मान लीजिए कि आईआईटी में है, आईआईटी जो कॉलेज है इसमें आपको मान लीजिए कोई ब्रांच मिल गया, तो ये होता है आपका सीट अलॉटमेंट रिजल्ट, जिसमें आपको बताया जाएगा कि आपको ये कॉलेज ये ब्रांच मिला है, क्या आपको पसंद है या नहीं। अगर आपको पसंद होगा तो आप बीस हज़ार रुपये जमा करिए। बीस हज़ार किनको देना होगा, जो ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं या जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। अगर ये दो बच्चे जैसे मतलब इस कैटेगरी के, चाहे वो बॉय हो या गर्ल हो, उनको बीस हज़ार रुपया देना होगा। वहीं अगर एस सी एस टी के जो स्टूडेंट हैं उनको बारह हज़ार रुपये देना होगा। बात समझिएगा, बहुत ही विस्तार से मैं समझा रहा हूँ जिससे आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। इसी में जब आप ये पैसा जमा करेंगे बीस हज़ार और बारह हज़ार अपने कैटेगरी के हिसाब से, तो वहाँ पे दो ऑप्शन आएगा, एक आएगा फ्रीज और एक होगा फ्लोट। फ्रीज और फ्लोट क्या होता है इसको भी यहाँ पे समझ लीजिए।
फ्रीज का मतलब होता है कि जो ब्रांच, जो सीट आपको जिस कॉलेज में मिला है वो आपको एकदम पसंद है, उसके अलावा आप दूसरा आगे भी पढ़ना नहीं चाहते हैं, नेक्स्ट राउंड में भी नहीं जाना चाहते हैं और काउंसलिंग की प्रक्रिया से प्रक्रिया से बाहर नहीं जाना चाहते हैं, तो वहाँ पे आपको फ्रीज कर देना होगा। फ्रीज का मतलब कि आपकी वो सीट फिक्स हो गई, वो सीट आपकी ही है, आप उसी पे एडमिशन कराएंगे। इसका मतलब हो गया कि आगे की प्रक्रिया में अब आप शामिल नहीं होंगे, वो जो आपको मिला वही आपको पसंद है। फ्लोट का मतलब होता है कि फर्स्ट राउंड में जो आपको सीट मिला है वो आपको पसंद नहीं है, आप इससे आगे बढ़ना चाहते हैं। जैसे किसी को BIT कॉलेज मिल गया लेकिन वो चाहता है यार कि हमें IET कॉलेज मिल जाए, तो BIT वाला जो उसका ब्रांच है वो अभी तक उसका जो सीट है वो उसके पास रहेगा जब तक उसको IET में नहीं मिल जाता। तो यही चीज़ आपका होता है फ्लोट कि आप फर्स्ट राउंड में जो आपको सीट मिली होती है उसको भी आपके पास रखा जाएगा जब तक कि सेकंड राउंड में कोई सीट ना मिल जाए, तो इसके लिए आपको फ्लोट करना होगा। ध्यान रखिएगा कि फ्रीज करिए या फ्लोट, आपको ये जो पैसा बीस हज़ार और बारह हज़ार वाली जो बात की गई है ये आपको जमा करना होगा। जब तक आप ये जमा नहीं करेंगे तब तक न तो फ्रीज होगा और न ही फ्लोट होगा। अब ये मत कहिएगा कि सर देखिए होता ना कि जिसके बारे में वीडियो में बात किया जाता है लोग वही क्वेश्चन उसी वीडियो के नीचे पूछते हैं, तो थोड़ा सा लगता है कि यार या तो उन्होंने वीडियो को स्किप करके देखा होगा या तो उन्होंने वीडियो देखा ही नहीं है और उसी वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछते हैं, तो थोड़ा सा बुरा लगता है। इसीलिए आप सभी वीडियो को अच्छी तरह से देखिए, अच्छी तरह से समझिए, उसके बाद नहीं समझ में आता है तो आपको फ़ोन नंबर तो दिया गया है। फ़ोन नंबर एक बार मैं बता देना चाहता हूँ क्योंकि कई KLD CLASSES का जो हेल्प नंबर है वो तिहत्तर पचपन पैंतालीस पैंतालीस बारह, आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा जिससे समझने में दिक्कत ना हो। तिहत्तर पचपन पैंतालीस पैंतालीस बारह, आप इस पर कभी भी फ़ोन करिएगा, एक बार में नहीं उठेगा तो दो बार में, तीन बार में दोबारा इधर से भी कॉल बैक किया जाता है। इसके साथ ही आप व्हाट्सएप से जुड़ सकते हैं, फेसबुक से जुड़ सकते हैं, व्हाट्सएप नंबर यही है। इसकी से, इसी तरह से हर प्रकार से आप मैसेज भी कर सकते हैं, इसी नंबर पे आपको जवाब मिलेगा। इसके बाद का अगला जो हमारा पॉइंट है कि what is freeze और फ्लोट, इसके बारे में हमने बात किया। इसके बाद यहाँ पे आप सभी को ये भी बताया गया कि कई बार ये सोचते हैं कि सर हमारा एक लाख रैंक है या हमारा दस हज़ार रैंक है, क्या मैं पहले राउंड में पार्टिसिपेट लूँ या ना लूँ। तो यहाँ पे सभी लोग ये जान लीजिएगा कि पहले चरण में सभी स्टूडेंट काउंसलिंग करा सकते हैं, सभी लोग करा सकते हैं, कि किसी का एक लाख रैंक भी होगा वो भी काउंसलिंग करा सकता है। लेकिन सीट का जो आवंटन होता है, आपका जो सीट का आवंटन होता है वो आपके रैंक के आधार पे होता है। ये नहीं कि आप पहले कराएंगे तो पहले मिल जाएगा, बाद में कराएंगे तो बाद में मिले, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। आपका रैंक देखा जाता है, आपका कैटेगरी का रैंक, आपका जैसे जो जनरल रैंक होता है उसको भी देखा जाता है। इसके बाद ये भी देखा जाता है कि आपने कौन से कॉलेज को किस सीट को पहले प्रेफरेंस में रखा है। इस काउंसलिंग प्रक्रिया में जो भी दोस्त हमारे फ्लोट करेंगे उनके लिए सबसे बड़ी फ़ायदा ये है कि फ्लोट करने वाले स्टूडेंट को विकल्पों में सुधार करने का मौका मिलेगा। अगर मान लीजिए कि पहले राउंड में किसी ने पाँच ही कॉलेज को प्रेफरेंस में भरा लेकिन उसमें से कोई कॉलेज नहीं मिला, तो आप अगले राउंड में जाके पाँच को दस कॉलेज या बीस कॉलेज जितना भी आप चाहते हैं उसी के अनुसार चेंज कर सकते हैं। लेकिन फ्रीज वालों को कोई भी ऑप्शन नहीं मिलेगा, फ्रीज वालों को फ्रीज हो जाएगा, उनका सीट वही रहेगा। इसके साथ ही कुछ ऐसे पॉइंट है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, फर्स्ट राउंड हो या सेकंड राउंड हो या थर्ड राउंड हो, यहाँ पे जितने भी राउंड चलेंगे कुल मिला के छः राउंडों में बात किया गया है। अगर छठा राउंड तभी होगा जब पाँचवें राउंड के बाद सीट बचेगी। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो फर्स्ट राउंड हुआ या सेकंड राउंड या थर्ड राउंड फोर्थ राउंड हुआ, उसमें कौन कौन से ऐसे पॉइंट है जिसे हमें ध्यान रखना होगा। तो कुल मिलाकर बस हम कम ही पॉइंट में बात करेंगे और वही पॉइंट हर राउंड में, हर राउंड में वही पॉइंट लागू होगा।
जैसे बताया गया कि सेकंड राउंड में क्या पॉइंट लागू होगा, बताया गया कि सेकंड राउंड में कौन से लोग हैं जो काउंसलिंग कराएंगे जिसे हम योग्य मानेंगे। जिस स्टूडेंट ने फर्स्ट राउंड में कोई रजिस्ट्रेशन न किया हो, बात को बहुत ही अच्छी तरह से बताया जा रहा है, इसलिए आपको ध्यान देना होगा। जिस स्टूडेंट ने फर्स्ट राउंड में कोई रजिस्ट्रेशन न किया हो या जिसने रजिस्ट्रेशन तो किया हो लेकिन एक हज़ार रुपया जमा नहीं कर पाया, जैसे होता है कई बार सर्वर नहीं चल पाता या कई बार उसको पैसा नहीं हो पाता है, या वे भी स्टूडेंट हो सकते हैं जिसने कोई भी कॉलेज को नहीं भरा है, वह भी इस तरह से फर्स्ट में अगर उन्होंने इस तरह से किया था वो सेकंड में भी पार्टिसिपेट ले सकते हैं। और इसी तरह से अगर किसी के पास सेकंड में भी हुआ किसी के साथ तो वह थर्ड में भी पार्टिसिपेट ले सकता है। यही नियम फर्स्ट के लिए भी है, यही नियम सेकंड के लिए, यही नियम फोर्थ के लिए भी, हर तरह से यही नियम लागू होगा। इसके बाद आता है कि कौन से लोग ऐसे होंगे जो सेकंड राउंड में काउंसलिंग नहीं करा पाएंगे और थर्ड राउंड में भी काउंसलिंग नहीं करा पाएंगे। जिनको सीट तो मिल गई होगी लेकिन फीस नहीं जमा किया हो या जिनके डॉक्यूमेंट में कोई गड़बड़ी पाई गई हो, वो हमेशा के लिए बाहर माने जाएंगे। इसी तरह से जो रिजर्व सीटें होती हैं, चाहे वो एससी कैटेगरी की हो या ओबीसी या एसटी कैटेगरी की हो या गर्ल के लिए जो कैटेगरी रिजर्व की जाती है कि इतनी सीटें भरी जाएंगी, जब वो सीटें भरी जाती हैं तो उसके बाद किस तरह से काउंसलिंग होगी ये आप सभी को यहाँ पे सेकेंड राउंड में समझना होगा, क्योंकि ये सेकेंड राउंड से ही लागू हो जाएगा। जैसे कि जो गर्ल के लिए है ओपन रैंक में, जो जनरल रैंक में है, गर्ल के लिए जो बीस परसेंट सीटें रिजर्व होती हैं, फ्रीडम फाइटर हुआ, पीएच हुआ, एएफ, इनकी जब सीटें भर जाएंगी तो इनकी काउंसलिंग कैसे होगी, इनकी जनरल रैंक से होगी। ये किसके लिए, ओपन रैंक वाले हैं या जनरल रैंक वाले हैं, उनकी इस तरह से काउंसलिंग। एससी में भी इसी तरह से एससी के जो गर्ल आती हैं या जो फ्रीडम फाइटर हैं, पीएच वाले हैं, उनकी जब सीटें जो रिजर्व सीटें होती हैं वो भर जाएंगी, उसके बाद उनकी जो काउंसलिंग होगी, जिस तरह से एक एससी बच्चे का नॉर्मल नॉर्मल कह सकते हैं कि काउंसलिंग होता है, उसी तरह से आपकी काउंसलिंग होगी। यही बात आपको समझना होगा कि पहले जो आपके लिए सीट रिजर्व, जैसे मान लीजिए कि कोई बच्चा है जो एससी कैटेगरी से आता है लेकिन वो पीएच कैटेगरी में, तो सीटें भर गई पीएच वाली, तो उसको कहाँ से सीटें मिलेंगी, तो उसको एससी की जो नॉर्मल सीटें होती हैं उसमें से उसको सीटें दी जाएंगी। और ये कब लागू होगा, ये तब लागू होगा जब आपकी रिजर्वेशन की जो सीटें होती हैं जब फुल हो जाती हैं, उसके बाद ये नियम लागू होगा। ये सभी के लिए लागू होगा, चाहे आप ओबीसी के लिए हैं या एससी हो, ओएसटी हो या ओपन रैंक वाले हो, सभी के लिए यही नियम लागू होगा। इसके बाद आता है कि सर हमारा पैसा कब वापस होगा और कितना पैसा वापस होगा, ये आप सभी जान लें, क्योंकि बहुत ही अच्छा पॉइंट है, इसके लेकर बहुत ही लोग परेशान भी रहते हैं। तो सबसे पहला तो पॉइंट ये है कि सेकेंड राउंड व थर्ड राउंड में ही आपका पैसा वापस होगा। जैसे मैंने बताया कि जनरल ओबीसी के लिए पंद्रह हज़ार रुपये आएगा, क्योंकि उनके लिए बीस हज़ार रुपये लगता है काउंसलिंग की फ़ीस, तो बीस हज़ार देंगे। अगर वो सेकंड राउंड में अपना रिफंड कराते हैं तो उनको पंद्रह हज़ार मिलेगा। वहीं एस सी एस टी के जो स्टूडेंट है अगर वो बारह हज़ार रुपये देते हैं सेकंड राउंड में तो उनको नौ हज़ार रुपये मिलेगा। ये आपको हफ्ता भर लग सकता है ये पैसा आने में। और इसी तरह से जो बच्चे हमारे जो हमारे दोस्त हैं अगर वो थर्ड राउंड में अप्लाई करते हैं कि हमें काउंसलिंग नहीं कराना, हम इससे बाहर निकल रहे हैं, हमें एडमिशन नहीं कराना है, उनको कितना पैसा लगेगा। देखिए देना तो आपको हर बार बीस हज़ार और बारह हज़ार ही देना है, जैसे कैटेगरी वाइज है, लेकिन जब पैसा आपका वापस होगा तो कितना कितना, थर्ड राउंड में जो लोग बीस हज़ार रुपये देंगे उनको दस हज़ार रुपये मिलेगा, वहीं जो लोग बारह हज़ार देंगे उनको छः हज़ार रुपये मिलेगा। इसलिए बहुत ही सोच समझ के आप लोग ये पैसा दीजिएगा। अगर आपको एडमिशन कराना होगा तभी ये पैसा लगाइएगा, वरना ये पैसा मत जमा करिएगा, नहीं तो आपको देख देख सकते हैं कि किस तरह से बीस का दस हो जा रहा है और बारह का छः हज़ार हो जा रहा है। तो आपको ये समझना होगा कि किस राउंड में कितना पैसा हमको मिलेगा और किस राउंड में कितना पैसा नहीं मिलेगा। ये बातें आप सभी को क्लियर होनी चाहिए। सेकेंड राउंड की तरह ही हमें थर्ड राउंड में भी विशेष तरह से बातें ध्यान रखनी होगी। तो इसमें कौन-कौन से पॉइंट इंपॉर्टेंट, जैसे मतलब मैंने बताया कि पीएच की जब सीटें भर जाएंगी या जो फ्रीडम फाइटर की सीटें भर जाएंगी या गर्ल की जो सीटें हैं जो इस तरह से रिजर्व होती हैं वो सीटें भर जाएंगी तो आपकी काउंसलिंग कैसे होगी थर्ड राउंड में। तो बताया गया है कि एसटी के जो स्टूडेंट होंगे उसमें जो एसटी की जो कैटेगरी की सीटें होती है रिजर्व होती हैं वो सीटें भर जाएंगी तो एसटी के जो बच्चे होंगे उनकी काउंसलिंग एससी रैंक से होगी, और जब एससी की सीटें भर जाएंगी तो ओबीसी रैंक से होंगी, और ओबीसी वालों की सीटें भर जाएंगी तो उनकी जो काउंसलिंग होगी वो जनरल रैंक से होगी या जिसे हम ओपन रैंक भी कहते हैं। तो इस तरह से आपको समझना होगा कि पहले आपकी कैटेगरी का रैंक देखा जाएगा, आपके अगर कैटेगरी में सारी सीटें भर चुकी हैं तो उससे ऊपर वाले जैसे एसटी का एससी से, एससी का ओबीसी से, और ओबीसी वालों का किससे हो जाएगा काउंसलिंग, जनरल वालों से हो जाएगा। वैसे भी नॉर्मली देखा जाए तो ओबीसी के जो स्टूडेंट होते हैं उनकी काउंसलिंग हमेशा जनरल रैंक से ही होती है। इसके बाद आता है कि स्पेशल राउंड काउंसलिंग, जिसे हम फोर्थ नंबर का जानेंगे, ये उनके लिए होगा जिनको किसी भी राउंड में कोई भी सीट नहीं मिली होगी, जैसे फर्स्ट राउंड में नहीं मिला, सेकंड में नहीं मिला, थर्ड में नहीं मिला, उस वो लोग यहाँ पे स्पेशल राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट ले सकते हैं। या अभी तक रजिस्ट्रेशन जिसने नहीं कराया था या जिसने अपने पैसे को वापस ले लिया, जैसे सेकंड राउंड में ले लिया या थर्ड राउंड में अपने पैसे ले लिया, वह इस तरह से स्पेशल राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट ले सकता है। सीट मिलने के बाद सभी को बीस हज़ार रुपये देना होगा, चाहे आप ओबीसी कैटेगरी से आएँ, जनरल से आएँ या एससी एसटी किसी भी कैटेगरी से आते हैं, अगर आप स्पेशल राउंड में काउंसलिंग कराते हैं तो आपको बीस हज़ार रुपये देना होगा। यदि राउंड फाइव के बाद भी सीटें खाली रहती हैं तभी राउंड सिक्स कराया जाएगा, वरना वहीं पे काउंसलिंग की पूरी प्रक्रिया ख़त्म कर दी जाएगी। ये और इस वीडियो के लास्ट में एक सबसे अच्छा पॉइंट है या सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि लास्ट ईयर का कट ऑफ कितना गया था, किस कॉलेज का, कैसे आप इस तरह से देख के समझ पाएंगे कि हमें काउंसलिंग कराना चाहिए या नहीं कराना, क्योंकि कई लोग ऐसे डायरेक्ट फ़ोन भी कर लेते हैं कि सर मेरा इतना रैंक है, मुझे कौन सा कॉलेज कौन सा ब्रांच मिलेगा, आप ये हमें बता दीजिएगा। तो मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि अगर पिछले साल का ये आपका कट ऑफ है या जो क्लोजिंग रैंक और ओपन जो रैंक होता है वो कितना कितना गया था, तो यहाँ पे देखिए दिया गया है, सब्जेक्ट नाम दिया गया है, यहाँ पे ओपन रैंक सभी का दिया गया है, क्लोजिंग रैंक ओबीसी का सभी का दिया गया है, आप उसे समझिएगा। तो किसी एक से समझ लीजिए, जैसे कंप्यूटर साइंस से समझिए, कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग का ओपन, ओपन जो रैंक है वो जनरल के लिए तीन सौ छः था, तो वही क्लोजिंग रैंक था एक लाख सत्ताईस हज़ार पाँच सौ पचासी। अभी मैं आपको समझाऊंगा कि इतने रैंक तक के लोगों को कैसे सीट मिल जाती है।
इसी तरह से ओबीसी के लिए पाँच सौ छप्पन था, तो वहीं ओबीसी के लिए क्लोजिंग रैंक था एक लाख तेईस हज़ार सात सौ एक। एससी के लिए ओपनिंग रैंक था दो हज़ार नौ सौ सत्तावन, वहीं एससी के लिए क्लोजिंग रैंक एक लाख सत्ताईस हज़ार छः सौ निन्यानवे। एसटी के लिए चौदह सौ बीस ओपनिंग, तो वहीं एक लाख छब्बीस हज़ार नौ सौ पचहत्तर था, ये क्लोजिंग रैंक था। ये बात आपको ये समझना होगा कि कई ऐसे बच्चे होते हैं जिनको फर्स्ट राउंड में मिला, फर्स्ट में नहीं मिला तो सेकंड में मिला, सेकंड में नहीं मिला तो थर्ड में मिला, उसके बाद फोर्थ में मिला। इसके बाद होता है कि सबसे पहले तो होता है कि आपकी कैटेगरी डिसाइड होती है। जैसे एससी और एसटी के लिए काउंसलिंग एससी एसटी रैंक से होती है, उसके बाद ओबीसी और जनरल वालों को तो जनरल रैंक से होती है, दूसरे राज्य के लोग आते हैं तो उनकी भी ओपन रैंक से होती है। इसके बाद आता है कि फ्रीडम फाइटर से आप बिलोंग करते हैं या पीएस से बिलोंग करते हैं या आप गर्ल हैं, तो ऐसे में ये सब अगर देखा जाए तो इसीलिए जो रैंक होते हैं हाई रैंक वाले बच्चों को भी अच्छा से अच्छे कॉलेज और अच्छे से अच्छे ब्रांच मिल जाते हैं। इसलिए मेरा यही ओपिनियन है, या जिस तरह से मैंने काउंसलिंग कराया, पिछले साल भी कराया था और इस बार भी अभी तक मैं करा ही रहा हूँ, तो यही कहना है कि कितना भी रैंक हो आप राउंड में काउंसलिंग कराएं। फर्स्ट में नहीं कराते हैं तो आप सेकंड में कराइए, लेकिन आप काउंसलिंग की प्रक्रिया में भाग लें। तो कई लोगों ने, कई या कई दोस्तों ने ये भी पूछा कि सर हमारा एक हज़ार डूब जाएगा, तो मैं आप सभी को ये भी बताना चाहता हूँ कि अगर आपने एग्ज़ाम दिया है, अगर आपने एग्ज़ाम दिया है और इतना पढ़ाई किया, इतना तैयारी किया, इतना पैसा आपने खर्च किया है, तो आप एक हज़ार रुपये और खर्च करके काउंसलिंग की प्रक्रिया में पार्टिसिपेट लीजिए और काउंसलिंग कराइए। अच्छा कॉलेज मिल जाएगा, अच्छा ब्रांच मिल जाएगा तो आप उसे कर लीजिएगा। क्योंकि अगर आप ये सोचेंगे कि हम नेक्स्ट ईयर में जाके फिर से दोबारा तैयारी करेंगे और इस तरह से फिर दोबारा पेपर देके एडमिशन कराएंगे, तो वो समय बहुत ही अधिक चला जाता है। क्योंकि सबसे पहले तो बात होती है एक साल का गैप होगा, दूसरी चीज़ होती है कि वो तैयारी आपकी नहीं बन पाती। आप सोचेंगे कि अभी तो बहुत ही लंबा समय है, बहुत ही अधिक समय है जब नज़-, इसलिए सबसे पहले आप लोग काउंसलिंग कराइए। ये मत सोचिए कि क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा, आप अपने रैंक के हिसाब से काउंसलिंग की प्रक्रिया में भाग लीजिए। फर्स्ट में लेना है या सेकंड में करना है या थर्ड में लेना है, उसी तरह से कॉलेज को सेलेक्ट, कोई लिमिट तो है नहीं कि आप दस को ही सेलेक्ट करिए या बीस को सेलेक्ट करिए, पचास को, आप सौ तक भी सेलेक्ट कर लिए, कोई भी दिक्कत किसी को नहीं होने वाला। इसके बाद हम एक और काम करेंगे कि जैसे अगर बात किया जाए कि कॉलेज वाइज, जैसे कई बच्चे फ़ोन भी करते हैं कि सर, कई कई जो दोस्त हैं वो फ़ोन करते हैं कि सर हमें आईआईटी मिलेगा या नहीं, तो मैं उनको बताना चाहता हूं कि अगर यहाँ पे एग्जांपल देखा जाए, ये आईआईटी कॉलेज का है, कंप्यूटर साइंस के लिए वहाँ पे 405 पे मिला था, 405 से मिलना शुरू हुआ था। मैकेनिकल के लिए यहाँ पे 732 रैंक वालों को मिला था, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग सात सौ तिरासी, तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के आठ सौ पचहत्तर। तो आप बताइए कि अगर आपका एक हज़ार, दो हज़ार, ढाई हज़ार तक भी है तो आप आईआईटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह से हर कॉलेज का जो रैंक होता है उसी के अनुसार डिसाइड होता है कि आपको वहाँ पे मिलेगा या नहीं। इसलिए कुल मिला के अगर यही देखा जाए तो आप सभी काउंसलिंग की प्रक्रिया में भाग लें। एक हज़ार, डेढ़ हज़ार से कुछ जाएगा नहीं आपका। ये जो बीस हज़ार और बारह हज़ार की बात आती है कि सर मेरा फंस जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं। आपको अगर ब्रांच मिलता है, अगर आपको पसंद है तब आप ये बीस हज़ार और बारह हज़ार दीजिए, उसके पहले कौन मांग रहा, आपको सिर्फ उसके पहले एक हज़ार रुपया देना होगा। तो इसलिए इसी प्रकार से बने रहिए। जो भी आपकी समस्याएं हो इसी वीडियो के नीचे कमेंट करिए या फ़ोन कॉल्स कर लिए या व्हाट्सएप कर लिए, जो भी आपको करना होगा आप कर सकते हैं। आपके हर प्रश्नों का जवाब देने की कोशिश किया जाएगा। इसी प्रकार से बने रहिए। बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का KLD CLASSES की ओर से धन्यवाद।